आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरे रामा सिद्दान तक दिए उत्री श्रेडी आईक्यूपे आपका बहुत-बहुत स्वावियता आज हम बात करेंगे एक और परम वीर की वीरों के वीर रामा रागोबा राने की दोस्तों ऐसा होता है कि जरूरी नहीं है आप वीरता सिर्फ और सिर्फ बंदूग से ही दिखाए आप वीरता बिना बंदूग के भी दिखा सकते हैं तो क्यों इनको परम वीर चक्र मिला बता दूँ कि इन्होंने बंदूग से वीरता नहीं दिखाए थी लड़ाई की थी इन्होंने बंदूग से लेकिन जो परम व मेरा फेस्बूक पेज है सिधान तक निए उतरी के नाम सब मेरी फेस्बूक प्रोफाइल है दोनों जगा पेच्च की पीडिये प्रेज सकते हैं सवाल भी पूछ सकते हैं सेडी आईक्यो के टैबलेट और पेंडर कोर्स हर एक्जाम के लिए आते हैं आप इन नंबर्स पर कॉल करिए वेबसाइट विजिट करिए हाली में हमने यूजी सी नेट कॉमर्स का कोर्स लॉंच किया है तो अगर आप नेट एक्जाम की तयारी कॉमर्स सब्जेक्ट से कर र दिया है तो चलिए पहले हम कुछ facts जान लेते हैं देखें दोस्तों परमवीर्चक्र जो है वो आपको पता ही है highest military award है ठीक है ना सबसे उचा award है जो वीर्ता के लिए दिया जाता है ठीक है अगर आपने अपनी unit के लिए बलिदान दिया है अगर आपने self sacrifice किया है और जबर जबर्दस्त वीर्ता दिकाई है उसके लिए दिया जाता है यह मैनो प्रांत भी दिया जाता है ठीक है ना शहीद हो गया उसके बावजूद आपको परमवीर्चक्र मिलेगा और अगर किसी ने तीन चार बार ऐसे ही जबर्दस्त वीर्ता दिकाई तो हर बार परमवीर्चक के हैं वैसे defense की तीनों unit को तीनों टुकडियों को चाहे वो हमारी army हो चाहे वो हमारी air force हो और चाहे वो हमारी navy हो यह तीनों टुकडियों को दिया जाता है लेकिन अभी तक 21 में से 20 Indian army के हैं और एक Indian air force को दिया गया है ठीक है तो अगर आप किसी तरीके से army में है और आपने कमाल का काम किया है तो आपको परमवीर चक्र मिलना तय है एक चीज़ और बता दू दोस्तों कि इसमें cash award भी होता है जी हाँ भाया हमारे जवानों का खयाल हर को ही रखता है भारत सरकार तो रखती ही रखती है साथी साथ यहाँ पर राजियों की सरकार भी रखती है तो हम यह देखते हैं कि pension यहाँ पर दी जाती है यह 20,000 की pension होती है प्लस regular pay होता है और उस पर कोई tax नहीं लगता है तो यह जो cash money है अगर किसी भी soldier किसी भी सिपाही की शादी होगी उसको परमवीर चक्र मिला है उसकी wife है तो उसको मिलेगा उसकी wife को तब तक मिलता रहेगा जब तक उसकी मृत्यों नहीं हो जाती या फिर उसकी दुवारचादी नहीं हो जाती अगर किसी की wife नहीं है तो मिलेगा यह उनके माबाप को, उनके पैरेंट्स को और यहाँ पे राज भी, अलग अलग स्टेट भी कैश अवार्ड से देते हैं, मन्थली पिंशन होती है तो यहाँ पे खयाल पूरी तरीके से रखा जाता है यह गजब की बात है हमारी आर्मी की एक फैक्ट और बता देता हूँ, 21 जो एवार्ड मिले हैं दोस्तों भारत ने, आजाद भारत ने, सिर्फ और सिर्फ अगर हम देखें, तो चाइना से, चीन से लड़ाई-लड़ी है और पाकिस्तान से लड़ाई-लड़ी है 16 जो एवार्ड है, वो भारत और पाकिस्तान के जो कॉन्फ्लिक्ट हुए है, 1947 के बाद से तब दिया गया है, और बाकी पाच हमारे, जब इंडो-चाइना के वार्ड हुए थे, ठीक है न? तो यह भी आपकोल, 1987 के लिए भी दिया गया था, वो भी हम बताएंगे, ठीक है वो किस लिए दिया गया था, ठीक है तो हम यह देखते हैं कि जो 16 एवार्ड है 21 में से वो जो है, वो जो भारत और पाकिस्तान के कॉन्फिक्ट हुई है, उसके लिए दिया गया भारत और पाकिस्तान की कॉन्फिक्ट 1947 के बाद से शुरू हुई, फिर 1965 में हुई, फिर 1971 में हुई, और फिर 1999 में हुई, हर बार पाकिस्तान हारा, ठीक है और वो क्यों हारा, इनी जवानों की वजए से तो अगर हम देखते हैं, रामा राघुबा राने की बायोग्राफी, सेकेंड लेटिनेंट रामा राघुबा राने, ये मेजर के पद से रिटायर हुए थे, 1994 में इनका, 1994 में, 96 साल की उमर में इनका दिहान्त हुआ था, 26 जून 1918 में, चेंदिया कारवार करनाटक में इनका जनम हुआ था, आजाद भारत नहीं था उस वक्त, नॉन कॉपरेशन मुवमेंट स्टार्ट हो गया था, अब हम यहाँ पे देखते हैं कि गांधी जी ने जो मुवमेंट चला है, उस मुवमेंट से रामा राघुबा राने बहुत ज़ाद प्रभावी थे, साती सात, इनके जो पिता जी थे, वो भी पुलिस में थे, हलाकि उस समय तो पुलिस, आर्मी, सब कुछ ब्रिटिश के कंट्रोल में थी, और वर्ल्ड वर वर वन के दोरान ये पैदा हुए थे, और जब इन्हों ने आर्मी जोइन की, वो भी वर्ल्ड वर टू के ही दोरान जोइन की, तो ये बंदूक से अपना नाम लिख लेते थे, इतना बहतरी इनका निशाना था, तो बहुत ही बढ़िया, तो 1939 में दोस्तों जो वर्लड वर टू शुरू हुआ, भारत, क्यूंकि भारत की आर्मी ब्रिटिश के अंदी इन्ती, तो भारती सानिकोनेस में फाग लिया, अब हम की तीनों के इंट्रस्ट अलग अलग है, जापान को टेक्निकली जर्मनी इटली से कोई लेने ही देना नहीं है, ठीक है, लेकिन जापान एशिया में सबसे बड़ी ताकत बनके उबरना चाता है, और अपना दबदबा कायम करना चाता है, शाहिना को हरा के उसने शुरूआ और इससे पहले रशिया को हरा के शुरूआद की थी, ठीक है ना, यह 1905 में, 1903 में जो रशिया के साथ वार हुआ था, 1903 में की 1905 में में तोड़ा था, भूल गया हूँ, जो रशिया और जापान का वार हुआ था, जापान ने हरा दिया था रशिया को, तबी तो भारत, ज देखते हैं कि यहाँ पे गांधी जी ने वोला कि इनको तो पूरी तरीके से हटाओ, लेकिन भारत के जोच सोल्जर्स थे, वो ब्रिटिश हार्भी में थे, तो 1942 में, 1942 में, World War II में, इन्होंने बहुत बढ़िया काम किया था, जापान ने बर्मा के रास्ते भारत को इन्व भारत आजाद हो गया, और जब 1947 में भारत आजाद हुआ, तो इनका जो प्रोमोशन था, वो एज़ा हवलदार कर दिया गया था, ठीक है, तो यह प्रोमोट कर दिये गया थे, और Corps of Engineer में इनको कमिशन किया गया था, और उसके बाद फिर Second Lieutenant इनको दिया गया था, हाला कि यह बहुत ही जबरदस्त थे, आपको बता तो कि इनको पुने में ट्रेनिंग की थी, और इनको जब Second Lieutenant बनाया गया था, तो यह Advanced Training के लिए जाना चाहते थे, क्यों जाना चाहते थे, क्योंकि जब इनको यह Post दी गई थी, तो क्या था, कि जितने भी Officers थे, वो इनके सब Senior थे, और इनसे कुछ ज़ादा बनती नहीं थी, तो यह चाहते थे, कि मैं और अच्छे से Training करूँ, लेकिन 1947 में पाकिस्तान ने कश्मीर एरिया को इनवेड कर दिया, दोस्तो 26 October को Instrument of Accession राजा हरी सिंग ने साइन किया था, क्यों साइन किया था, क्योंकि इधर पाकिस्तानियों पूरी तरीके से कश्मीर को अपनाना है, तो कश्मीर पे हमला बोल दिया, अब यहाँ पे हुआ क्या, कि राजा हरी सिंग पहले तो बोल रहे थे, कि हम तो आजाद है, 15 अगस्त के बाद से ही बोल रहे थे, कि हम आजाद है, हमको आजादी चाहिए, ठीक है, ना पाकिस्ता का जवाब यहां पे दे गया और उन्होंने बोला कि अब तो हम सब की बैंड बजाएंगे तो वहां पे इन्होंने कश्मीर के एरिया में जो कबजे करने शुरू किये इतनी भरबरता की लूट खसोट मचा दी बलातकार किये यहां से डर गे राजा हरी सिंग कि अगर कुछ न प्राब्लम हो गई थी लेकिन हमारी सेना ने खदेड दिया तब हमने बताया था ना दोस्तों कि किस तरीके से श्रीनगर एरपोर्ट पे कबजा करने की कोशिश की और 26 अक्टूबर के तुरंत बाधी मेजर सोमनात शर्मा को भेजा गया था जिनके हाथ में प्लास्टर था 3 नवेंबर को मेजर सोमनात शर्मा ने लड़ाई की थी और उसके बाद 6 नवेंबर को मेजर सोमनात शर्मा ने लड़ाई की थी शहीद हो गए थे इनकी 50 सोल्जर्स की टुकडी थी वर्सेस 500 सोल्जर्स की टुकडी 6 घंटा पाकिस्तानियों को रोक के रखा था और कम से कम हाला कि 1-7 का रेशियो था आउट नंबर हो गई थी हमारी सेना लेकिन उसके बाद रोक के रखा था आगे बढ़ने नहीं दिया था और कम से कम 100-200 कबाईली मारे थे लोने तो यहां पे पहला परमवीर चक्र सोमना चर्मा को मिला उनकी बाग्राफिक का वर्ड है उसके बाद जादू उसके बाद हम देखते हैं कि यहां पे जो पाकिस्तानी सेना वो और आगे बढ़ने लगी नौशेरा सेक्टर फिर फरवरी 1948 में जादू नासिंग ने कमाल का परा जाडी है राणे की जीहाँ रामा रागोबा राणे इनको तीसरा परमवीर चक्र दिया गया था अब दोस्तों इन्होंने मैं आपको बता दूँ इनका प्रोमोशन बहूत ही जल्दी जल्दी हुआ। इन्हों ने बहुत जो इनको ट्रेनिंग दी जाती थी बहुत जल्दी सीखते थे तो हुआ क्या दोस्तों कि पाकिस्तानी सेना आगे बढ़ती जा रही थी रज़ोरी, पुंच, जांगरी ये सारे के सारे इनके कबजे में आ गए थे श्री नगर से खदेर दिया था यहां पे लेकिन और साधा प्रॉब्लम हो जा रही थी तो यहां पे भारती सेना ने पूरा एक उपरेशन चलाया और जब तक एक-एक सैनिक को नहीं खदेरेंगे तब तक रुकेंगे नहीं तो हम यहां पे देखते हैं कि जो हमारी जो सेना है वो राजवरी की तरफ मूफ करने लगी नौशेरा सेक्टर से अब प्रॉब्लम यह थी कि दुश्मन ने एंटी टैंक माइन्स बिछा रखे थे यहां पे आपको जानके हैरानी होगी कि इनको बंदूक चलाने के लिए परमवीर चक्र नहीं मिला इनको चक्र मिला जो लैंड माइन्स थे ना पूरे के पूरे मैदान को इन्होंने साफ कर दिया था देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारी आर्मी है ठीक है टैंक आ रहे है हमारी आर्मी आ रही है बंदूके आ रही है यहाँ पे राने चल रहे है और उनके सोल्जर्स चल रहे है ठीक है अब क्या है कि यहाँ पे पाकिस्तान है यह पूरा लैंड माइन एरिया राने जो है यह तक 72 गंटे बिना सोय बिना खाय इन्होंने सारे रास्ते क्लियर किये एंटी टैंक माइंस जो बिछे हुए थे उनको हटाया ठीक है हर जगा से हटाया अब आप सोचेंगे क्या सर फाइरिंग नहीं हुई अरे बिलकुल हुई जब इन्होंने आगे बढ़ना शुरू किया था तो यहां पे हुआ क्या था इन्होंने बानवाली रिजितों जीत ली थी जो कि 11 किलोमेटर नौर्थ था 11 किलोमेटर दूर था नौशेरा से आगे था लेकिन अभी पूरी तरीके से पाकिस्तानी को नहीं ख़ड़ पाय था पाकिस्तानी ये तो कबाईली थे इनके बेस में आये थे ठीक है ना ये सिविलियन्स के बेस में आये थे कुर्ता पैजमा पैन के आये थे ये सोल्जर्स नहीं थे मतलब सोल्जर्सी थे लेकिन ये अपने आपको नहीं दिखा रहे थे कि हम सोल्जर्स है तो दोस्तों हुआ क्या था कि 8 अप्रेल साड़े 11 बजे कर रहा है आगे जाना बहुत मुश्किल है तो आपको पता है लैंड माइन्स हटाए कैसे इन्होंने आपको बताता हूँ मैं राने जी ने टैंक के नीचे से लैंड माइन्स हटाए कैसे राने जी ने बोला कि सर मैं टैंक के नीचे रहूंगा इनके कमांडर ने जवाब दि इसे बना पाएगा तब इन्होंने वोला सर मैं क्रॉल करूंगा तो यहां पर दोस्तों टैंक को ऐसा कवर बना के टैंक के नीचे रेंगते हुए यह गए और इन्होंने एक एक landmines हटाए अब यहाँ पे दोस्तों इन्होंने दो रसी बांग रखी थी left मतलब चलना है right मतलब रुकना है यह signal था tanker को जो tank चला रहा था ठीक है ना तो left मतलब चलना है right मतलब रुकना है कितना बढ़िया दिमाग है नोंने उपियोग किया देकिन बहुत ही मुश्किल था दोस्तों क्योंकि tank तो अपनी speed से चल रहा था और इनको crawl करते हुए आगे जाना था और इधर बार बार enemy का fire आ रहा था तो एक एक करके इन्होंने सारे landmines हटा दिये भारती सेना के लिए पूरा रास्ता साफ कर दिया और भारती सेना जो है वो आगे बढ़ी लेकिन दोस्तों अभी काम पूरी तरीके से खतम नहीं हुआता ये तो 8 अप्रेल की बात है ना 9 अप्रेल को भी बहुत ज़्यादा problem थी रात भर दोस्तों हम देखते हैं कि राने जी ने काम किया रात भर इन्हों ने उस पूरे एरिया को साफ किया इसमें पाँच पाइन ट्रीज गिर गए थे उनको हटाया और जहां पे भी इनको खत्रा दिख रहा था वो सब चीज़े क्लियर की और कहीं अगर सोल्जर दिख जाता था तो उसको भी उड़ा देते तो पीछे आर्मी के लिए ये पूरा रास्ता जो है वो साफ करते रहे और ये 11 अपरेल तक चला दोस्तों 22 घंटे तक इन्हों ने और इनके सोल्जर ने बिना रुके काम किया और यहां पे हमारी आर्मी के लिए रास्ता साफ किया और फिर आर्मी रुकी नहीं पूरी तरीके से खदेडने में यहां पे कबालियों को कामियाब हो गई ठीक है न और यह सब 9, 10, 11, 11 यह 11 अपरेल तक चला ठीक है न तो यह चीज़ थी अब हम यहां पे देखते हैं कि इनी की ही वज़े से कम से कम 500 पाकिस्तानी सोल्जर्स को उड़ा दिया गयता है कम से कम आकड़ा है अब अगर यह नहीं होते तो बहुत ज़दा प्रॉबलम होती क्योंकि उदर से फायर बहुत ज़दा तेज था फायर जब आ रहा था तब यह clear नहीं कर पाते field इसलिए तो उन्होंने tank का cover मांगा कि सरम को cover fire चाहिए मैं tank के नीचे रहूँगा और आप tank चलाते रहे और tank का मुझे क्योंकि tank मेरे उपर रहेगा तो आसानी से मैं जमीन से anti tank mines जो है वो निकाल लूँगा I hope आपको पता होगा mines क्या होते है दोस्तों यह बहुत खतरनाक फिसपोटक होते हैं यह जमीन के नीचे लगाए जाते हैं और जब भी इन पे tanks या कोई भी बहुत भारी चीज इन पे आती है और यह फट जाता है तो इनको diffuse करना पड़ता है ठीक है ना तो fuse use निकालके इनको पूरी तरीके से diffuse किया जाता है और यह रा तरीके से जाग के fields साफ की, mines साफ किये और रास्ता क्लियर करते गए जिसकी वज़े से हमारी आर्मी ने आगे के जो operation किये वो कमालके किये तो इन्होंने बंदूक नहीं उठाई, बिल्कुल भी बंदूक नहीं उठाई, लेकिन उसके बावजूद इनको परमवीर चक्र द कानून मना और ये award स्थापित हुआ तो इनको परमवीर चक्र मिला, तो ये चीज़ है, आई हो पेले चराप को अच्छा लगा होगा, लेकिन यहाँ पे कहानी खतम नहीं होती है दोस्तों, इनको एक के बाद एक promotion मिलते गए, जी हाँ, इनको एक, पहले तो इनको second lieutenant, फिर lieutenant और ultimately ये rank of major, ये major के पद से retire हुए, और retire हुए तब भी इनका experience पूरी तरीके से graph करने की कोशिश की गई, civilian staff of the Indian army के ये member रहे, 1971 तक ये member रहे, और 1994 में इनका देहान्त हुआ, इनकी तीन बेटिया हैं दोस्तों, इननोंने बिलकुल शादी की थी और तीन बेटिया है, लेक अपने जल्द हाजर होंगा, अपने नए लेचर के साथ, नए परमवीर अबाटी के साथ, तब तक खुछ रहे हैं परतरी, देसे सिर्दान तक नहीं होतरी, signing off.